आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, हमें प्रश्न में दिया गया है एक व्यक्ति दो वस्तुएँ बारह हजार नौ सौ रुपये प्रति वस्तु की दर से बेचता है। इस सौदे में उसे न तो लाभ होता है और न ही नुकसान। अगर उसने एक वस्तु उनतीस प्रतिशत लाभ पर बेची है तो दूसरी वस्तु उसने कितनी हानि पर बेची है। हमें प्रश्न में क्या दिया गया? हमें प्रश्न में दिया गया है कि एक व्यक्ति दो वस्तुएँ बारह हजार नौ सौ रुपए में क्या करता है, बेचता है। इस सौदे में क्या होता है, उसे न तो लाभ होता है और न ही क्या होता है, नुकसान होता है। अगर उसने एक वस्तु कितने उनतीस प्रतिशत लाभ पर बेची है तो उसे दूसरी वस्तु पर कितनी हानि होगी, ये हमें बताना है। हमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया है प्रत्येक वस्तु का विक्रय मूल्य। क्या दिया गया है, प्रत्येक वस्तु का विक्रय मूल्य कितना दिया गया है हमें, उन बारह हजार नौ सौ रुपये। और हमें क्या दिया गया कि न तो उस पर लाभ हो रहा है और न ही हानि हो रही है, तो यहाँ पर जो लाभ है वो बराबर में हो जाएगा हमारे पास हानि के। और हमें क्या बोल रहा है कि जो लाभ है वो कितना हो रहा है हमारे पास उनतीस प्रतिशत का। तो अब देखिए यहाँ पे जो क्रय मूल्य होगा, क्रय मूल्य वो बराबर में हो जाएगा विक्रय मूल्य प्लस लाभ के। किसके लिए, वो भी लाभ के लिए। तो यहाँ पे जो क्रय मूल्य होगा वो कितना आ जाएगा हमारे पास, और यहाँ पे देखिए क्रय मूल्य जो है वो बराबर में हो जाएगा हमारे पास विक्रय मूल्य प्लस में किसके, हानि के। किसके लिए, हानि के लिए, हानि के लिए। और जो क्रय मूल्य है वो बराबर में किसके हो जाएगा हमारे पास हो जाएगा विक्रय मूल्य गुना में सौ बटे में कितना हो जाएगा हमारे पास सौ प्लस में लाभ का प्रतिशत। तो देखिए यहाँ पर क्रय मूल्य कितना आ जाएगा हमारे पास, विक्रय मूल्य कितना हमारे पास बारह नौ सौ गुना में कितना हो जाएगा सौ बटे में कितना आ जाएगा हमारे पास सौ प्लस में लाभ कितना है हमारे पास उनतीस, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास एक सौ उनतीस दो जीरो गुना में सौ बराबर में कितना आ जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा बट्टे में हमारे पास एक सौ उनतीस, तो ये इससे कट जाएगा तो कितना कर कटेगा सौ बा, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास दस हजार। और देखिए जो हानि होती है, हानि का प्रतिशत वो कितना होता है हमारे पास, वो होता है हानि बटे में क्या होता है क्रय मूल्य गुना में क्या होता है सौ।
तो देखिए हमारे पास यहाँ पर देखिए पहली वस्तु का जो क्रय मूल्य आया वो कितना आ गया हमारे पास दस हजार, उस पर लाभ कितना हो रहा है उनतीस प्रतिशत, तो लाभ बराबर में कितना हो रहा है हमारे पास उनतीस प्रतिशत। जो क्रय मूल्य आया वो कितना आ गया हमारे पास दस हजार, तो उसका जो विक्रय मूल्य होगा वो क्या हो जाएगा हमारे पास बारह हजार नौ सौ, यही था हमारे पास विक्रय मूल्य। तो देखिए हमारे पास जो लाभ आया वो कितना आ गया हमारे पास विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यही हो जाएगा हमारे पास लाभ, विक्रय मूल्य माइनस का क्रय मूल्य। तो कितना आ गया हमारे पास विक्रय मूल्य कितना है बारह हजार नौ सौ माइनस में कितना हो जाएगा दस हजार, तो बराबर में कितना आ गया हमारे पास लाभ उनतीस सौ का। और हमें प्रश्न में क्या दिया गया, हमें प्रश्न में दिया गया कि जो लाभ है वो क्या है बराबर में हानि के, तो लाभ बराबर में हानि है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा हानि भी कितनी हो जाएगी हमारे पास उनतीस सौ रुपए की। अब देखिए यहाँ पे दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य निकालते हैं हम, दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य बराबर में कितना हो जाएगा हमारे पास बारह नौ सौ प्लस में कितना हो जाएगा उनतीस सौ, क्योंकि देखिए हमने यहाँ पे क्या लिखा था जो क्रय मूल्य होता है वो होता है विक्रय मूल्य प्लस में हानि, हानि के लिए तो हानि इतनी की है तो ये बराबर में कितना आ जाएगा हमारे पास पंद्रह हजार आठ सौ। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है हानि का प्रतिशत। हानि प्रतिशत बराबर में कितना होता है हानि, हानि कितने हमारे पास उनतीस सौ बटे में क्रय मूल्य कितना है हमारे पास पंद्रह हजार आठ सौ गुना में कितना सौ, दो जीरो से क्या हो गया दो जीरो कट गई, तो बराबर में कितना आ जाएगा हमारे पास ये आ जाएगा अठारह पॉइंट पैंतीस प्रतिशत। तो कितने की हानि हो गई हमारे पास अठारह पॉइंट पैंतीस प्रतिशत की। यही क्या होगा हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब यदि हम विकल्प की बात करें तो हमारा जो पहला विकल्प है वही क्या होगा हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।